हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Tlearner डॉट कॉम के इस नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि ऐसे ब्यूटीफुल website या फिर blog कैसे बनाया जाता है। सिर्फ ऐसे ही नहीं, आपको हम बहुत सारे और भी डिज़ाइन देंगे जो कि आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं और उससे अपनी अट्रैक्टिव website बना सकते हैं। ये वीडियो देखने के बाद आप किसी के लिए भी एक अच्छी सी website बना सकते हैं, चाहे अपने लिए भी एक अच्छी सी website बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बट फ्रेंड्स, website बनाने के लिए हमारे पास दो चीज़ें ज़रूरी है। पहली है हमारा domain और दूसरी है हमारे hosting. Domain मतलब हमारा बिजनेस का नाम, जैसे कि मेरा है Tlearner डॉट कॉम। उसी तरह से आपका कुछ ना कुछ ऐसे डॉट कॉम डॉट इन रहेगा, वो रहेगा आपके बिजनेस का नाम या फिर आपकी या फिर आपका domain. उसी के साथ एक होनी चाहिए hosting, जहाँ पे आपकी website सेव रहेगी। तो चलिए हम देखते हैं कि hosting और domain कैसे लेते हैं। एक्चुअली आप डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको आपका जो नाम है, जो domain है, वो एक साल के लिए फ्री ही मिलेगा। तो डिस्क्रिप्शन में दी हुई लिंक के ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस तरह के पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको हमेशा नए नए ऑफर मिलेंगे, पर आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक यूज़ कर रहे हैं इसलिए आपको यहाँ पे फ्री domain हमेशा मिलेगा। उसी के साथ फ्री SSL certificate और बहुत कुछ मिलेगा। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको तीन प्लान मिलेंगे। मैं आपको हमेशा सजेस्ट करूँगा कि ये बीच वाला जो प्लान है वही सिलेक्ट करिए। तो यहाँ पे ऐड टू कार्ट पे क्लिक करिए। तो यहाँ पे ऐड टू कार्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको जितने दिन के लिए आपको ये प्लान लेना है उतने दिन सिलेक्ट करने हैं। तो मुझे एक साल के लिए लेना है तो मैं एक साल सिलेक्ट करता हूँ यहाँ पे। तो हमें यहाँ पे three thousand two hundred and forty three rupees बता रहा है, पर डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक के साथ एक कूपन भी दिया हुआ है, वो आप यहाँ पे डालेंगे तो आपको ये सत्ताईस सौ से लेकर उनतीस सौ के बीच में पड़ जाएगी। मतलब आपको यहाँ पे दस परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। उसके बाद आपको जो भी बिजनेस का नाम है वो आपको यहाँ पे फ्री मिलेगा, वो आपको यहाँ पे सर्च करना है। जैसे मेरा है Tlearner डॉट कॉम या Tlearner डॉट इन, तो मैं यहाँ से लूँगा और यहाँ पे ऐड कर दूंगा, तो वो भी मुझे यहाँ पे फ्री में ही मिल जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे आपको कुछ दिख रहा होगा Cloudflare protection, daily backup, ये हम फ्री में ही ले सकते हैं। इसे फ्री में कैसे लेना है इसके लिए भी मैंने वीडियो पहले से ही बना रखा है, तो आप वो देख सकते हैं। आपको दोनों वीडियो आई बटन में मिल जाएगा। तो यहाँ से चेकआउट करने के बाद आपको पेमेंट करना होगा। पेमेंट करने के बाद अपने गूगल से साइन इन करना होगा या फिर आप अपना अकाउंट अलग से भी बना सकते हैं। Hosting और domain खरीदने के बाद आप इस तरह के पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको बोलेंगे welcome to hostinger और यहाँ पे आपका बिजनेस का नाम आ जाएगा। आपको यहाँ पे स्टार्ट नाउ पे क्लिक करना है। स्टार्ट नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपका domain सिलेक्ट करना है जो भी आपने खरीदा है। तो मैं यहाँ पे nexus realty dot co dot in वाला सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको यहाँ पे आपकी कंट्री सिलेक्ट करनी है।
और आप एक कंपनी है या पर्सनल के लिए वो सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे कंपनी का बना रहा हूँ, इसलिए कंपनी पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे हमने कॉन्टैक्ट डिटेल पहले से ही डाल रखे हैं, इसलिए हमें और कुछ डालना नहीं है। तो मैं यहाँ पे फिनिश रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करता हूँ। आपको आपके सारे डिटेल्स यहाँ पे डालने हैं। उसके बाद यहाँ पे nexus realty dot co dot in मतलब आपकी website is being register करके आपको मैसेज आएगा। उसके बाद आपको क्योंकि नई website बनानी है इसलिए यहाँ पे बिल्ड अ न्यू website पे क्लिक करना है। तो क्योंकि यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम website बना रहे हैं तो यहाँ पे no it's my first time पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको यहाँ पे WordPress सिलेक्ट करना है। WordPress सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना WordPress जो है उसके लिए एक ईमेल आईडी और पासवर्ड देना है। तो हमने ईमेल आईडी दे रखी है, तो मैं यहाँ पे एक पासवर्ड जनरेट करता हूँ और उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद आप इस तरह के पेज के ऊपर आ जाएंगे। यहाँ पे आपको शो मोर पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपके सामने अभी बहुत सारे टेम्पलेट आ जाएंगे जो आपके बिजनेस के रिलेटेड हो सकते हैं। तो इसमें से आपके बिजनेस रिलेटेड या आपके ब्लॉग के टॉपिक रिलेटेड जो भी आपको टेम्पलेट मिले उसे सिलेक्ट करिए। अगर नहीं मिलता है तो कोई एक नॉर्मल टेम्पलेट सिलेक्ट कर लीजिए, उसे हम अपने ब्लॉग के हिसाब से डेवलप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे माउंटेन वाला टेम्पलेट सिलेक्ट करता हूँ। अगर मुझे सिलेक्ट करने से पहले देखना है कि ये कैसे दिखता है तो मैं प्रीव्यू पे भी क्लिक कर सकता हूँ। तो प्रीव्यू पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये टेम्पलेट इस तरह से लगेगा। अगर ठीक लगता है तो आप इसे यूज करिए, नहीं तो इसे बैक जा सकते हैं यहाँ से। चलिए ये वाला टेम्पलेट हम सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह की पूरी चीज़ें आ जाएगी। आपको जस्ट फिनिश सेटअप पे क्लिक करना है। हाँ, उससे पहले आप चाहे तो अपनी लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। आप यहाँ से इंग्लिश सिलेक्ट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, हमारा सेटअप कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पे आ गया है कि your website is ready. अभी हमें यहाँ पे हमारे WordPress में जा सकते हैं, हमारे website के अंदर, या फिर हम hostinger के कंट्रोल पैनल में जा सकते हैं। पर कंट्रोल पैनल का फिलहाल हमें कोई यूज़ नहीं है, इसलिए हम यहाँ पे मैनेज WordPress पे क्लिक करेंगे। तो हम WordPress के अंदर आ गए। हमें अगर हमारी website देखनी है तो यहाँ पे हमारे नाम के ऊपर जाके व्यू साइट पे क्लिक करना होगा। तो मैं यहाँ पे ओपन इन न्यू टैब करता हूँ। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हमारी website कम्प्लीटली बन के रेडी है। हमें जो भी इसमें चाहिए, जैसे कि ब्लॉग वगैरह, सभी के लिए अपने आप यहाँ पे स्पेस आ गई है। तो अगर हमें यहाँ पे कुछ चेंज करने हैं तो हमें सिर्फ यहाँ पे एडिट विथ elementor पे क्लिक करना है। एडिट विथ elementor पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, मुझे अगर ये टेक्स्ट चेंज करना है तो जस्ट मुझे इसे सिलेक्ट करना है, यहाँ पे टैप करना है और मैं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ। जैसे यहाँ पे ब्रेन लिखा है तो मैं यहाँ पे मेरा नाम डाल देता हूँ।
Hello, I am Ajay, I am a freelancer copywriter. इस तरह से आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। उसी के साथ यहाँ पे जो नीचे दिया हुआ टेक्स्ट है वो भी आप चेंज कर सकते हैं इसी तरह से। आपको अगर बटन के ऊपर दिए हुए टेक्स्ट को चेंज करना है तो आप यहाँ पे आके इस पेंसिल के ऊपर क्लिक करके उसे भी चेंज कर सकते हैं। उसी के साथ बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको पर्टिकुलर पर्सन को कहाँ ले जाना है उसकी आप एक लिंक भी यहाँ पे डाल सकते हैं, आपको वो यहाँ पे डालनी होती है, आप देख सकते हैं। उसी के साथ आप इस पूरी website के अंदर इसी तरह से कोई भी चेंज कर सकते हैं। अगर मुझे फ़ोटो चेंज करना है तो मुझे जस्ट यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आके स्टाइल पे क्लिक करना है और यहाँ से फ़ोटो चेंज करनी है। चूज़ इमेज करेंगे तो नई वाली फ़ोटो आपको मिल जाएगी या फिर अपने कंप्यूटर से भी आप अपलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपनी website एक बिल्ड कर सकते हैं। ये पूरी चीज़ें चेंज होने के बाद आपको यहाँ पे अपडेट पे क्लिक कर देना है। अपडेट पे क्लिक करने के बाद ये सभी चीज़ें आपकी अपडेट हो जाएगी और उसके बाद आपको यहाँ पे ये जो पूरा डिटेल है यहाँ पे इतनी लाइन को डिलीट कर देना है और एंटर दबा देना है। फिर तो आप देख सकते हैं हमने जो भी चेंजेस किए हमारी website के अंदर वो चेंजेस हो गए हैं। उसी के साथ आपको यहाँ पे मेनू मिलेगा। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको इसी तरह से मेनू मिलेगा, आप ऐसे जो नॉर्मल मेनू है वो भी मेनू यूज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इस तरह का मेनू यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे आप जिस भी पेज के ऊपर जाएंगे, जैसे टेस्टिमोनियल वाले पेज के ऊपर जा रहे हैं, उसके ऊपर भी आपको कोई चेंज करना है तो आप उसी तरह से एडिट विथ elementor पे क्लिक करके चेंज कर सकते हैं। सो, इस तरह से आप अपनी एक blogging की website बना सकते हैं। पर अगर आपको कोई नया blog ऐड करना है तो क्या करना होगा? तो समझिए आपको यहाँ पे नया blog या फिर नया पेज ऐड करना है तो क्या करेंगे आप? तो यहाँ पे आपको न्यू पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको blog ऐड करना है तो पोस्ट सिलेक्ट करनी है, पेज ऐड करना है तो यहाँ पे पेज सिलेक्ट करना है। उसी के साथ बहुत सारी चीज़ें जो आपको अगर कोई चीज़ क्रिएट करनी है, जैसे फॉर्म क्रिएट करना है, कॉन्टैक्ट फॉर्म, तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। तो अगर मुझे पोस्ट लिखनी है तो मैं यहाँ पे पोस्ट पे क्लिक करूँगा। पोस्ट पे क्लिक करने के बाद मेरे सामने एक कुछ ट्रेनिंग जैसा कुछ आएगा। आप अगर नए हैं तो आपको ये पढ़ना चाहिए, मैंने पहले से ही पढ़ा है इसलिए मैं यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पे आपको एक पोस्ट का जो भी टाइटल है वो दे देना है यहाँ पे, जैसे कुछ भी how to, how to जैसे कुछ भी यहाँ पे आप टाइटल दे सकते हैं। और यहाँ से आपको पोस्ट राइटिंग शुरू कर देनी है। तो आप जो भी पोस्ट लिखेंगे आपको उसके अंदर गाइड करने के लिए यहाँ पे एक फ्री एसईओ टूल मिलेगा। ये आपको गाइड करेगा कि आपके पोस्ट का जो यूआरएल है वैसे वो कैसा दिख रहा है वगैरह, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बता देगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको यूआरएल आपके हिसाब से नहीं मिल रहा है, थोड़ा अलग मिल रहा है। तो अभी हम देखेंगे कि हम हमारे पोस्ट को हमारे जो रिक्वायर्ड यूआरएल है, जैसे कि होम पेज है तो वहाँ पे क्लिक करने के बाद होम पेज ही जाना चाहिए, इस तरह से सभी यूआरएल आने चाहिए। तो उसे कैसे सिलेक्ट करना है, तो आपने अभी समझ लिया कि पोस्ट कैसे क्रिएट करनी है। तो अभी यूआरएल को सेटअप करने के लिए आपको जाना पड़ेगा फिर से डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में जाने के बाद आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। सेटिंग के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे permalink के ऊपर क्लिक करना है। permalink के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पोस्ट नेम सिलेक्ट करना है। पर ये चीज़ याद रखिए, इसे एक ही बार करना है, जो भी रखना है आपको इनिशियली रखना है, उसके बाद इसे कोई भी चेंज नहीं करने है। पोस्ट नेम करने के बाद यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर दीजिए। तो अभी आपकी जो लिंक है वो आपके जो भी blog है उस हिसाब से आएगी। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपनी एक website सेटअप कर सकते हैं। अगर आपको एक एजुकेशनल website बनानी है, जैसे कि बायजूस वगैरह बड़ी बड़ी website है, उस तरह से website बनानी है, तो वो भी मैंने बताए हुए इससे पहले के वीडियो में, उसकी लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगी। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ पे नॉट सिक्योर दिख रहा है। अगर हमें इसे सिक्योर करना है तो क्या करना है, हमें हमारे hostinger के अंदर जाना है। यहाँ पे जहाँ से हमने मैनेज WordPress किया था, यहाँ पे कंट्रोल पैनल मैनेज करना है, इसलिए मैनेज साइट के ऊपर क्लिक करना है। मैनेज साइट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एसएसएल पे क्लिक करना है। एसएसएल पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करना है और यहाँ पे install SSL पे क्लिक कर देना है। तो हो गया, आपकी website अभी सिक्योर दिखाई देगी। और उसके बाद यहाँ पे क्लोज कर देना है और इस website को आप रिफ्रेश करिए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे सिक्योर्ड करके ऑप्शन आ गया है। सो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, इसके रिगार्डिंग आपको कुछ भी पूछना है या फिर आपके कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है आपको, तो मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसके हमेशा आंसर देता हूँ, आपके भी क्वेश्चन के आंसर ज़रूर दूंगा। सो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए फिर से एक बार thank you.